हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. तो हम बात कर रहे हैं bihar bsc nursing की। बच्चों, bihar bsc nursing में एडमिशन के लिए BCECE के लिए एडमिशन फॉर्म भरे जा रहे हैं। और बच्चों, अब धीरे धीरे लास्ट डेट जो है समीप आ रही है, काफी करीब आ रही है। फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है और फॉर्म कैसे भरना है, ये मैं वैसे भी कई बार बता चुका हूं, लेकिन एक बार पहले आपको बता देता हूं कि भाई अब आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है। देखिए बच्चों, ये हमारा BCECE का पोर्टल है, आप देख सकते हो, और इसी पोर्टल पे bsc nursing course में एडमिशन के लिए फॉर्म भरा जा रहा है। अब देखो, फॉर्म आपका स्टार्ट कब हुआ था? फॉर्म शुरू हुआ था बच्चों देखिए 7 मई को, और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है आपकी 2 जून। 2 जून तक आपका फॉर्म भरा जाएगा और लास्ट 3 जून तक मेरे दोस्तों आप पेमेंट कटवा सकोगे फॉर्म के लिए, ठीक है ना। तो अब आपके पास में बहुत ही कम समय बचा हुआ है फॉर्म को ऑनलाइन करने के लिए, ठीक है बच्चों। तो जैसे कि अगर अपन बात करें तो आपके पास में ज्यादा से ज्यादा 4 से 5 दिन है, ठीक है ना। इन 4-5 दिनों में आप अपना फॉर्म ऑनलाइन कर लीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल। अब देखिएगा बच्चों, आप अगर BCECE का फॉर्म लगाते हैं तो इससे आप कौन-कौन से कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, मैं इस पर पहले बात करूंगा। बच्चों, अगर आप ये एक फॉर्म लगाते हो ना, तो ये BCECE का एक फॉर्म भरने के बाद आप bsc nursing कर सकते हो, पैरामेडिकल कर सकते हो, फार्मेसी कर सकते हो, फिजियोथेरेपी कर सकते हो, बीएससी इन बायोटेक कर सकते हो, बीएससी फॉरेस्ट्री कर सकते हो, बीएससी एग्रीकल्चर कर सकते हो, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कोर्स कर सकते हो, और फिशरी साइंस मत्स्य विज्ञान के अंदर भी आप बीएससी कर सकते हो। इतने सारे कोर्सेज एक एग्जाम से होंगे। इसका मतलब ये एक ऐसा एग्जाम है जिसे आप Bihar के लिए कंबाइन एग्जाम कह सकते हो। और ये एग्जाम दे कौन सकता है? तो जो 12th बायो के स्टूडेंट है और दूसरा जो 12th मैथ के स्टूडेंट है वो ये एग्जाम दे सकते हैं। अब इस एग्जाम का पैटर्न क्या है, वैसे कई बार बता चुका हूं, एक बार आपको फिर बता देता हूं। इसका पेपर पैटर्न बच्चों ये आपके सामने। पेपर पैटर्न की अगर बात करूं तो बायोलॉजी के 100 क्वेश्चन हैं, केमिस्ट्री के 100 हैं और फिजिक्स के 100 हैं। तो ये 3 पेपर होंगे, एक बायो का होगा, एक केमिस्ट्री का होगा और एक ही फिजिक्स का होगा। मैथ वाले बच्चों के लिए मैथ का भी पेपर होता है, ठीक है। तो ये जो 3 पेपर है ना बच्चों, तीनों ही पेपर आपके 1200 नंबरों के होंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन 4 नंबर का है तो टोटल प्रश्न हो गए 300, है ना। तो 300 इंटू 4 आप बता दोगे 1200, तो 1200 नंबर का टोटल आपका पेपर होगा। पेपर में बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग है बच्चों, इसलिए जब भी आप पेपर दो, जब भी आप क्वेश्चन करें तो वही क्वेश्चन अटेंड करें जिनका आंसर आप कंफर्म हो, जिनके आंसर में आप 100% श्योर हो।
अब इसके बाद में दूसरा, पेपर का माध्यम। पेपर का जो बच्चों मीडियम है बच्चों, वो आपका क्या है? हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपका क्या होगा? पेपर होगा। तो पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेगा, तो आपको किसी भी तरह से कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। दोनों मीडियम में आप बढ़िया ढंग से आराम से पेपर दे सकते हैं। इसके बाद में सिलेबस, बच्चों जो पेपर में क्वेश्चन आएंगे वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी से आएंगे, ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप आराम से दोनों के लिए ही मेरे दोस्तों जो है तैयारी करें। और अब देखो तैयारी करें कैसे, यह भी हमारे सामने एक क्वेश्चन है। तो देखो बच्चों, हमने Vijay Education app के ऊपर बिहार के बच्चों के लिए अलग-अलग कोर्सेज लॉन्च कर रखे हैं। एक तो हमारा पहले से ही अटल बैच चल रहा था, अटल बैच के बाद हमने नया कोर्स लॉन्च किया क्रैश कोर्स, और इसके बाद अब एक बिहार के बच्चों के लिए, ठीक है, नया बैच लॉन्च किया है। और ये एकमात्र बिहार के बच्चों का ही बैच है, तो इसमें केवल बिहार के बच्चे ही जुड़ेंगे। तो और इस बैच के अंदर हमने अब तक जितना भी कुछ पढ़ाया है ना, वो सारा कंटेंट आपको यहां मिलेगा। और इसके अलावा इस बैच में आपको लाइव वन शॉट क्लासें मिलेगी। इस बैच में क्लास शुरू कब हो रही है भाई? एक जून से हम क्लास शुरू कर रहे हैं। इस बैच में एक जून से क्लास शुरू होगी, ठीक है। इस बैच में बारहवीं का पूरा सिलेबस आपको लाइव करवाया जाएगा और ग्यारहवीं का बच्चों आपको अंदर रिकॉर्डेड में मिलेगा। तो एक दिन में जैसे एक ग्यारहवीं की क्लास चलेगी तो एक बारहवीं की, इस तरह से एक दिन में दो फिजिक्स के, दो केमिस्ट्री के, दो बायो के, इस तरह से टॉपिक होंगे। प्रत्येक टॉपिक के क्वेश्चन मिलेंगे, टॉपिक वाइज नोट्स मिलेंगे, संडे टू संडे टेस्ट होगा। इसके अलावा भी सप्ताह में छोटे बड़े तीन चार और टेस्ट होते रहेंगे। इतना शानदार तरह से बच्चों पढ़ाया जा रहा है इस बिहार का यह नंबर वन बैच है BCECE का बच्चों, जिसमें आज सबसे ज्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं, ठीक है। आज बिहार का प्रत्येक बच्चा इस बैच में जुड़ के पढ़ना चाहता है। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है इस बैच में तो आज ही अपना रजिस्ट्रेशन करा लो और बढ़िया ढंग से पढ़ाई करो। और इस बैच की फीस भी हमने बहुत ही कम रखी है, केवल पांच सौ नब्बे रुपए की फीस में हम आपको पूरी तैयारी करवा रहे हैं बच्चों, ठीक है ना। तो आज ही अपना रजिस्ट्रेशन करा लें, ठीक है। इसके अलावा एक और बैच है हमारा, ठीक है ना, उसका नाम है क्रैश कोर्स। आप अगर चाहो तो क्रैश कोर्स के अंदर भी जुड़ सकते हो, ठीक है ना। क्रैश कोर्स में अगर जुड़ना चाहते हो तो भी आप जुड़ सकते हो, उसमें भी कंप्लीट कोर्स हम करवा रहे हैं और उसकी भी फीस पांच सौ नब्बे रुपए है, ठीक है। तीसरी बात, कुछ बच्चे ये चाहते हैं कि सर हमें तो रिकॉर्डेड बैच चाहिए, हम तो हमारी सुविधा के अनुसार पढ़ना चाहते हैं। तो अगर आप बच्चों रिकॉर्डेड बैच में जुड़ना चाहते हैं तो हमने एक रिकॉर्डेड बैच भी स्टार्ट कर दिया है। और रिकॉर्डेड बैच में मेरे दोस्तों सारे के सारे टॉपिक पहले से ही हमने रिकॉर्ड करके अंदर डाल रखे हैं इलेवंथ और ट्वेल्थ के, जिन्हें आप अपने खुद के शेड्यूल के अनुसार आप अपना मनपसंद टॉपिक पढ़ सकते हैं। आप अपने मनपसंद टॉपिक का मेरे दोस्तों टेस्ट दे सकते हैं। तो ये भी आपके पास मौका है और ये पूरा का पूरा बिहार के लिए जो रिकॉर्डेड बैच है, ये महज चार सौ निन्यानवे रुपए की फ़ीस में आपको मिल रहा है। तो ये सारी सुविधा बच्चों हमने आपको दी है। कोई भी एक बैच में जुड़ना है, एक से ज़्यादा बैच में जुड़ने की ज़रूरत नहीं। अगर रिकॉर्डेड बैच ले लेते हो तो रिकॉर्डेड बैच में बढ़िया ढंग से पढ़ाई करो, ठीक है ना। क्रेश कोर्स में जुड़ रहे हो तो इसमें ढंग से पढ़ाई करो, ठीक है ना। क्रेश कोर्स में क्लासें शुरू हुए काफी दिन हो गए हैं, लगभग 10 से 15 दिन हो गए हैं, ठीक है ना। और 10 से 15 दिन जितना भी पढ़ाया है वो कंटेंट अंदर सेव है और एकदम तुरंत आप शुरुआत से पढ़ना चाहते हो, स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हो, तो वो आपका ये वाला बैच है जो अभी अपन ने शुरू किया है, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल मेरे प्यारे साथियों, बढ़िया ढंग से पढ़ाई करोगे, अच्छी मेहनत करोगे तो ढंग का कॉलेज मिल जाएगा। घर पे बैठ के पढ़ना है, ग्यारहवीं और बारहवीं की बुक्स को अच्छी तरह से तैयार कर लेना है। काफी आसान पेपर होगा आपका, पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में रहेगा और फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो इन तीन सब्जेक्ट के अलावा और कुछ भी नहीं पूछा जाता। न तो जीके पूछा जाता है, न ही इंग्लिश पूछा जाता है आपके। आपको ये तीन ही सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएँगे, काफी आसान पेपर होगा। अब सर बिहार बीएससी नर्सिंग का जो एडमिशन पेपर है, जो एडमिशन टेस्ट है, ये होगा कब, ये एग्जाम होगा कब सर? तो देखिए बच्चों, सुनने में ऐसा आ रहा है कि यह एग्जाम जुलाई में हो सकता है। तो जब भी हो बच्चों, आपको अपनी मेहनत बढ़िया रखनी है, भले ही यह तीस दिन बाद हो, भले ही चालीस दिन बाद हो और भले ही साठ दिन बाद हो, आप अच्छी मेहनत करोगे तो एग्जाम चाहे कभी भी हो बच्चों, मेहनत बढ़िया होगी तो किसी तरह से आपको डरने की जरूरत नहीं होगी। तो बहुत बढ़िया तरह से पढ़िए और आगे बढ़िए। आज के लिए बच्चों इतना ही। और स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहे हैं, इन नंबरों पे आप कॉल करके भी या इन नंबरों पे आप ऑनलाइन फोन पे या गूगल पे करवा करके भी अपना कोर्स चालू करवा सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा नहीं है और आप कोर्स लेना चाहते हैं तो बेटा आप किसी और को बोल के, अपने भाई से, अपने किसी रिश्तेदार से या कंप्यूटर वाले को बोल करके भी जो भी कोर्स की फीस है वो इन नंबरों पे पे फोन भिजवा दीजिए। फिर आप इन्हीं नंबरों पे कॉल करके अपनी टीम को बोल दीजिए कि सर मेरे को ऑनलाइन बैच चालू कराना है और मैंने पैसा किसी और से भिजवा दिया है, ठीक है ना। तो हमारी जो टीम है ना बेटा, वो आपके नंबर पे कोर्स चालू करेगी, पेमेंट भले ही आप किसी और से भिजवा दो। दूसरी चीज, अगर आपके फोन में पे फोन, गूगल पे वगैरह हैं, तब आप ऐप डाउनलोड करके ऐप में अपना मोबाइल नंबर डाल के फिर ऐप में जब कोर्सेज में जाओगे ना बीएससी नर्सिंग के, तो वहां सारे कोर्सेज आपको दिखेंगे, उन पे क्लिक करके सीधा अंदर पेमेंट का ऑप्शन है, ठीक है बच्चों, बिल्कुल। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।